सेल के IISCO इस्पात संयंत्र में 30 और 31 अगस्त को सतर्कता विभाग द्वारा मानव संसाधन विकास केंद्र के सहयोग से दो दिवसीय सतर्कता निवारक प्रशिक्षण कार्यक्रम को आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में 24 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया, जिसका उद्घाटन ED work Shri A K Singh ने ISP के एसीवीओ श्री जीएस वेणुगोपाल और GM personnel works and incharge HRD Shri Gautam Bandopadhyay के साथ किया। श्री सिंह ने अपने संबोधन में व्यावसायिक प्रक्रिया के मामलों में प्रिवेंटिव विजिलेंस के नियमों की महत्ताओं और आवश्यकताओं पर जोर देते हुए सभी से इसे अपनाने की अपील की। यह कार्यक्रम केंद्रीय सतर्कता आयोग व इस्पात मंत्रालय एवं भारत सरकार के सम्मिलित प्रयास से विशेष तौर पर SAIL IISCO स्टील प्लांट के मिडिल मैनेजमेंट के अधिकारियों के लिए तैयार किया जा रहा है। पहले दिन प्रिवेंटिव विजिलेंस के वैचारिक ढांचे, उपकरण, सीडीए रूल्स, सत्यनिष्ठा संधि और प्रासंगिक मुद्दे के अध्ययन पर इनपुट प्रदान करने वाले सत्र को आयोजित किया गया। दूसरे दिन समूहों में विभाजित प्रतिभागियों को जीएम विजिलेंस श्री रणदीप दान एवं सीजीएम एमएम श्री अमिताभ श्रीवास्तव के द्वारा विचार विमर्श और विश्लेषण के लिए एक केस स्टडी दी गई। इस दो दिवसीय प्रशिक्षण के समापन सत्र में मुख्य महाप्रबंधक सतर्कता एसीवीओ, डीएसपी एवं एएसपी श्री अरूप रॉय चौधरी ने प्रतिभागियों द्वारा प्रस्तुत केस स्टडी पर अपनी विशेष राय व टिप्पणी दी। मुख्य कार्यपालक अधिकारी ISP, डीएसपी एवं एएसपी श्री एवी कमलाकर ने विजिलेंस विभाग द्वारा आयोजित इस प्रशिक्षण कार्यक्रम को एक समयोचित कदम बताया और इसकी प्रासंगिकता के मद्देनज़र इसके सफल आयोजन पर सभी संबद्ध अधिकारियों और कर्मचारियों की सराहना की।